स्टूडेंट है जो bsc nursing करना चाहते हैं, इस वीडियो में आप सभी का मैं डाउट जो है पूरा क्लियर करूंगा कि जो भी आप लोगों का डाउट है bsc nursing counselling को लेकर, चाहे आप बहुत से स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर क्या हमारा सिलेक्शन होगा और bsc nursing में कौन से कॉलेज में जो है हॉस्टल है, हॉस्टल हमें कैसे मिलेगा, हॉस्टल का फ़ीस जो है कैसे रहता है, प्राइवेट कॉलेज में गवर्नमेंट कॉलेज में किस तरह से रहता है, गवर्नमेंट कॉलेज में हमें फ्री में हॉस्टल मिलेगा और प्राइवेट कॉलेज में रहने पर हॉस्टल का फ़ीस जो है कितना रहेगा। और आवेदन की बात करें तो आपका दो फरवरी से काउंसलिंग स्टार्ट हो गया है जो बीस फरवरी तक आपका चलेगा। आज ग्यारह फरवरी है, आपके पास नौ दिनों का टाइम है। इस डेट तक आप जो है bsc nursing में काउंसलिंग करा सकते हैं। तो उन स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूँ जो स्टूडेंट अभी सोच रहे हैं कि बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर हमारा सिलेक्शन होगा क्या, तो उन स्टूडेंट को मैं बता दूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर आपका काउंसलिंग में नाम नहीं आएगा। आपने bsc nursing का एग्ज़ाम दिया है, उनका ऑल ओवर रैंक आपके मार्क्स के हिसाब से ही आपका सिलेक्शन जो है होगा। और बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर बात करें तो आपका जब स्पॉट राउंड का काउंसलिंग होता है तो वहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ता है बारहवीं के परसेंटेज। तो स्पॉट राउंड के काउंसलिंग के लिए आप तैयार रहना। बीस फरवरी को जब ये लास्ट हो जाएगा और फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग को सभी सीटें जो है अलॉटमेंट हो जाएगा, उसके बाद जो है स्पॉट राउंड का काउंसलिंग जब होगा तो आपके बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर होगा और आपका इस तरह से सिलेक्शन हो सकता है। और आप में से बहुत से स्टूडेंट का comment आ रहा था और आप लोग बोल रहे थे कि आ, मेरे comment का रिप्लाई नहीं करते। तो जो भी स्टूडेंट कुछ भी पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ comment ज़रूर कीजिए, आप सभी का comment का मैं रिप्लाई करूंगा। तो प्लीज़ comment कीजिए, जो भी आपका क्वेश्चन है जो पूछना है पूछ लीजिए, क्योंकि नौ दिन बस बचे हैं आपके काउंसलिंग समाप्त होने में। और आप लोगों से कहना चाहता हूँ, आप लोग सपोर्ट नहीं करते इसलिए ना डिमोटिवेट हो जाता हूँ मैं, वीडियोस ज़्यादा नहीं बनाता bsc nursing के ऊपर, क्योंकि आप लोगों का रिस्पॉन्स ही नहीं आता। आप लोग ही समझिए ना, जब आप लोग मेहनत करते हैं और आपको अच्छा रिज़ल्ट ना मिले तो आपको कैसा लगता है, ठीक वैसे मुझे भी लगता है। वीडियो को लाइक करना तो फ्री होता है, फ्री होता है लाइक करना, comment कीजिए आप जो भी पूछना चाहते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक भी नहीं करते ना, कोई बात नहीं है, फिर भी मैं आप लोगों को तो जानकारी देता ही रहूँगा। तो आप में से बहुत से स्टूडेंट के क्वेश्चन था, तो यही भाई साहब पूछ रहे हैं कि या कोई भी हो, होटल होटल लिखे या हॉस्टल है, हॉस्टल कौन कौन से कॉलेज में है। तो ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को एक बता दूं कि इस कॉलेज में हॉस्टल है तो आप लोग उसी कॉलेज को सेलेक्ट करेंगे। आपको हॉस्टल के पीछे जो है नहीं भागना है, आपको सबसे ज़्यादा अपना मेन फोकस जो है लगाना वो है bsc nursing seat के ऊपर, कि हमें कैसे भी करके जब हम काउंसलिंग करें तो हमें bsc nursing का सीट अलॉटमेंट हो जाए। इस पर आपको आप जो है फोकस कीजिए, आपको हॉस्टल जो है मिल ही जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर इस साल ट्वेल्थ के परसेंट के बेस पर एडमिशन होगा क्या? तो मैंने पहले भी बता दिया कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन नहीं हो पा।
नेक्स्ट क्वेश्चन सर, डीवीसी के लिए जाना होगा कि डायरेक्ट सीट अलॉट कि डायरेक्ट सीट अलॉटमेंट का लिस्ट आएगा। हेल्पलाइन पर कॉल करके पूछना चाहती थी बट चार बार किया बिज़ी आ रहा है। तो अभी सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ इसलिए बिज़ी आ रहा है और आपको कॉल करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बीस फरवरी को आपका काउंसलिंग पूरा लास्ट हो जाएगा, उसके बाद डेट अनाउंसमेंट होगा कि आपका जो है इस डेट से आपका सीट अलॉटमेंट होगा। तो उस डेट से आपका सीट अलॉटमेंट जब हो, होगा फिर आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा जहाँ पर आप लोग काउंसलिंग किए हैं, जो कॉलेज आपने सेलेक्ट किए हैं उसके हिसाब से यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आपको सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, मेरा टोटल इनका अट्ठाईस नंबर है, मार्क्स है, कैटेगरी रैंक दो हज़ार चार सौ सत्तासी, ऑल ओवर रैंक सात हज़ार तैंतीस। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट कॉलेज के पीछे मत भागिए, नहीं हो पाएगा, प्राइवेट कॉलेज में ही काउंसलिंग कीजिए। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ कि छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग के चार हज़ार नौ सौ छः सीटें हैं, उनचास सौ छः सीटें हैं सिर्फ, और उसमें से सिर्फ चार सौ दस गवर्नमेंट कॉलेज के और चार हज़ार चार सौ छियानवे सीटें जो है प्राइवेट कॉलेज की हैं। तो आपका मुश्किल है, लेकिन प्राइवेट कॉलेज में ही ट्राई कीजिए। Next question sir, BSc nursing में चौंतीस नंबर आया है तो क्या काउंसलिंग में नाम आ सकता है मेरा? मैंने 2020 में ट्वेल्थ पास किया है, तो क्या नर्सिंग में एडमिशन के टाइम गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा क्या? Please reply. तो जी हाँ, आपको गैप सर्टिफिकेट जो है बनवाना पड़ेगा जब आपका एडमिशन होता है। और आपको नहीं, सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूँ कि जब आप एड, एडमिशन के लिए जाते हैं तो आपका ट्वेल्थ बारहवीं के पर बारहवीं का ही रिज़ल्ट देखा जाता है। आपने बीएससी फर्स्ट ईयर किया हो, बायो से किया हो, मैथ्स से, इसमें देखा नहीं जाता, आपके बारहवीं से ही देखा जाता है, चाहे आपका ग्रेजुएशन भले ही कंप्लीट हो गया हो, वो आपको गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा और आपके बारहवीं से ही एडमिशन होता है। तो जो भी स्टूडेंट बीएससी फर्स्ट ईयर कर लिए होंगे या फिर सेकेंड ईयर हो बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं, वो अभी से गैप गैप सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, क्योंकि ये आपको ज़रूरत पड़ेगा। गैप सर्टिफिकेट बनवाइए, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र भी बनवा लीजिए। जैसे मैं आप लोगों को हर बार बोलता हूँ, क्योंकि आपको scholarship में दिक्कत हो सकता है अगर आप नहीं बनवाएंगे तो। इससे अच्छा है एस सी, एस टी और ओ बी सी के स्टूडेंट जाति आय निवास प्रमाण पत्र बनवा लीजिए। और साथ ही आपका जब डीवीसी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम भी ये सभी चीज़ें आपके पास होना ही चाहिए। तो यही आप लोगों का comment था। तो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि कंपटीशन जो है बहुत ज़्यादा है। चौबीस हज़ार सात सौ इक्यावन स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया, सिर्फ दस हज़ार स्टूडेंट ही काउंसलिंग के लिए जो है एलिजिबल हैं।
और उसमें से भी आपके काउंसलिंग ऊपर ही डिपेंड करेगा कि आप किस तरह से काउंसलिंग करते हैं और किस तरह से आप कॉलेज जो है सेलेक्ट करते हैं। काउंसलिंग आप लोग तो अच्छे से कर पाएंगे, मुझे पता है, लेकिन आप लोग कॉलेज ही अच्छे से सेलेक्ट नहीं कर पाते, इसी वजह से आपको कॉलेज जो है नहीं मिलता। तो आपको सबसे ज़्यादा फोकस अपना कॉलेज सिलेक्शन में करना है। दो मिनट में आप जो है कॉलेज सेलेक्ट मत कीजिए, कहीं भर जाकर आप जो है ऑनलाइन फॉर्म भरते बहुत अच्छी बात है, लेकिन कॉलेज सिलेक्शन आपको अच्छे से पहले से कर लेना है। चाहे तो आप जिस कॉलेज में पढ़ाई करना चाहते हैं दस कॉलेज लिस्ट रख लीजिए, जब आप लोग काउंसलिंग कर रहे हो उस टाइम जो है अच्छे से आप इसी कॉलेज को जो है सेलेक्ट करना है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारा कॉलेज का पूरा लिस्ट दिया रहता है। आप हड़बड़ी में कोई भी टॉप कॉलेज को सिलेक्ट कर देते हैं, आपको ज़्यादा एक्साइटमेंट रहता है रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग में, अंबिकापुर में, लेकिन नहीं हो पाता। तो आपको ये देखना है कि सिर्फ मुझे bsc nursing ही करना है, मुझे सीट अलॉटमेंट होना चाहिए। आप ये देखिए ना, आप शुरू में ये मत देखिए कि ये टॉप गवर्नमेंट या टॉपर प्राइवेट कॉलेज में सिलेक्शन हो जाए तभी मैं अच्छे से पढ़ाई कर पाऊँगी या पढ़ाई करूँगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको अभी स्टार्टिंग में यह देखना है कि सिर्फ मुझे कैसे भी करके bsc nursing में मेरा सिलेक्शन हो जाए। एक बार आपका जब सिलेक्शन हो जाएगा ना, तो आप नेक्स्ट ईयर जो है कॉलेज चेंज कर लेना। उसमें क्या है, आप जो प्राइवेट कॉलेज या जो गवर्नमेंट कॉलेज में आप पढ़ाना चाहते हैं, पढ़ना चाहती हैं, उस टॉप गवर्नमेंट या टॉप प्राइवेट कॉलेज में आप नेक्स्ट ईयर जो है आप एडमिशन वहाँ पर ले सकते हैं। लेकिन सबसे पहले अपना फोकस अभी अपने को सिर्फ bsc nursing seat मिलना चाहिए, इस पर आपको पूरा फोकस जो है होना ही चाहिए। तो काउंसलिंग आप ठीक से करना। I hope कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आपको पसंद आए। अगर जानकारी आपको पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए और आपका कोई भी डाउट्स है तो अपना डाउट क्लियर करने के लिए comment ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.